नमस्ते, मेरा नाम Dr. Divyesh Sadadiwala है। मैं CIMS HOSPITAL अहमदाबाद में पीडियाट्रिक कार्डियोलॉजिस्ट हूँ। मैं आपको बाल हृदय रोग के बारे में सामान्य जानकारी दूंगा। बाल हृदय रोग मतलब बच्चों में देखे जाने वाली हृदय की बीमारियां। बच्चा जब माँ के गर्भ में विकास हो रहा होता है तभी कुछ कारणों से अगर हृदय का विकास ठीक से नहीं हो पाता तो ऐसी बीमारियां जन्म लेती हैं। बाल हृदय रोग के बारे में समाज में काफ़ी अंधश्रद्धाएं प्रचलित हैं, जैसे कि बाल हृदय रोग मतलब हृदय में सुराग होना, बाल हृदय रोग के बाद बच्चे का भविष्य अच्छा नहीं रहता, अगर ऑपरेशन भी किया जाए तो उसके बाद भी बच्चे की भविष्य अच्छा नहीं रहता है। वास्तव में ऐसा नहीं है। बाल हृदय रोग में अनेक प्रकार की तकलीफ़ें देखी जाती हैं, जैसे कि हृदय में सुराग होना, हृदय की नलियों का उल्टा सुल्टा जुड़ान होना, हृदय के कमरों का उल्टा सुल्टा जुड़ान होना, हृदय के वाल में तकलीफ होना, ये सारी तकलीफ़ें बाल हृदय रोग में देखी जाती हैं। इन तकलीफ़ों की वजह से बच्चों में बाहर से कई चिन्ह देखे जाते हैं, जैसे कि तेज़ सांस चलना, ठीक से दूध ना पी पाना, जल्दी थकावट हो जाना, वज़न ठीक से नहीं बढ़ पाना, बच्चे के हाथ या नाखून भूरे पड़ जाना। सारी बीमारियों के लिए ऑपरेशन करवाना पड़ता है, ये भी एक अंधश्रद्धा है। कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जिसमें शुरुआत के समय में सिर्फ इकोकार्डियोग्राफी और दवाइयों के सहारे बच्चे को बड़ा किया जा सकता है, या जैसे कुछ बीमारियां ऐसी होती है जिसमें बहुत गंभीर रूप से बच्चा शुरुआत के टाइम में ही बीमार पड़ जाता है और शुरुआत के टाइम में उसको सर्जरी या एंजियोप्लास्टी की ज़रूरत पड़ती है। तो हर एक बीमारी का अलग-अलग उपचार होता है, वो बीमारी का प्रकार क्या है उसके हिसाब से तय किया जाता है। इन बीमारियों के उपचार के लिए समय और वज़न की कोई सीमा नहीं होती है। एक दिन के बच्चे का और एक किलोग्राम के बच्चे का भी ऑपरेशन किया जा सकता है। पंचानवे प्रतिशत बीमारियों में ऑपरेशन के बाद बच्चे की ज़िंदगी एकदम नॉर्मल रहती है। आप बाहर से फ़र्क भी नहीं महसूस कर पाते हैं कि ये बच्चा नॉर्मल है या बच्चे का ऑपरेशन हो पाया है। CIMS HOSPITAL प्राइवेट हॉस्पिटल में बाल हृदय रोग में ट्रीटमेंट करने वाला सबसे बड़ा और सबसे अनुभवी डिपार्टमेंट है।